Hello guys, welcome to my channel. आज हम Blouse ki cutting करेंगे। ये साड़ी का पीस है, मैंने ही कट किया था, बहुत ही सुंदर साड़ी थी ये। और ये हमारी Lining है, एक मीटर Lining है। इसे सीधी कर देंगे कट करके, ऊपर से ऊँची नीची है, फिर मार्किंग करते हैं इसकी। और मैं आपको दिखा रही थी कि साड़ी के ऊपर ना पत्तियाँ बनी हुई हैं, वो ऊपर की साइड ही जा रही हैं, तो वो हमें ध्यान रखना है कि दोनों पल्लों की पत्तियाँ ऊपर को जाएँ। और बहुत ही स्लिम ट्रिम है, ये लड़की नहीं है, वुमेन है। तेरह इंच है इनकी चोली और मैंने साढ़े चौदह इंच ली थी। ऊपर से तीरा लिया है साढ़े पाँच और नीचे को सिर्फ छः इंच लिया है। बहुत ही पतली है ये, इनकी बस्ट है तीस इंच पूरी, थर्टी इंच, उसका चौथा भाग हो गया साढ़े सात और कमर है चौबीस इंच, चौथा भाग हो गया छः इंच और ढाई ढाई इंच का मार्जिन ले लिया है मैंने। और यहाँ से हल्की सी गुलाई डाल दूँगी और एक अंदर को भी हल्की सी गुलाई डालूँगी क्योंकि ज़्यादा उसकी बॉडी है ही नहीं, बहुत ही पतली है। और आपको बताऊँ इसके चार बच्चे हैं, देखो कितनी पतली है ना। तो ये हमारा फ्रंट का पल्ला है, ये खुली साइड से हमने कट किया है। अब बैक जो बंद साइड है वहाँ पर रखना है इसे फ्रंट के पल्ले को। और चाहे मोटी हो चाहे पतली हो, हमेशा ऐसे ही कट करते हैं Blouse को। जो हमारा नाप है मैं उसी के हिसाब से कट कर रही हूँ। अगर आपने भी किसी Blouse को cutting करना हो तो ऐसे ही करें। ये देखें जो फिटिंग वाली साइड है ना, आधा आधा इंच ऊपर को मोड़कर निशान लगा रही हूँ। और नीचे लंबाई वाली साइड भी आधा आधा इंच कम रखनी है ये बैक साइड के पल्ले की। ऊपर से बाकी का सेम कट कर देना है। जो कंधे हैं हमारे और तीरा है वो सेम कट करना है। फिटिंग में से आधा इंच कम करना है और लंबाई में से भी आधा इंच कम करना है, क्योंकि फ्रंट के ऊपर बहुत सारे प्लेट होते हैं और बैक के ऊपर सिर्फ दो ही प्लेट होते हैं, इसलिए इसे कम कट करते हैं आधा आधा इंच बैक साइड के पल्ले को। और ये आगे की गुलाई भी डाल दी है और कंधे को आधा इंच डाउन मैंने साथ ही कट कर लिया था जब हम ऊपर से तीरा कट कर रहे थे। और बाजू नहीं कट करनी क्योंकि उसको पूरी बाजू चाहिए और पूरी बाजू के नीचे Lining नहीं लगाती, तो पतली सी थी फिर बन ही जानी थी उसकी बाजू इसलिए। और नीचे फ्रिल है, ये बहुत ही सुंदर फ्रिल बनी हुई है, पूरी साड़ी के ऊपर ऐसे ही लगी हुई थी। और ये पत्तियां हैं ऊपर की साइड को जा रही हैं, इसलिए मुझे ध्यान से कट करना पड़ेगा ताकि पत्तियां दोनों साइड की ऊपर को जाएं और बाजू की पत्तियां भी ऊपर को ही जाएं। डबल फोल्ड करके रख लिया है इसे। तो अब जो हमने Lining कट की है ना वो ऊपर रख कर उसी के हिसाब से आगे का और पीछे का पल्ला कट कर लेंगे और फिर बाद में बाजू कट करेंगे। बहुत ही घरों का काम करती है बेचारी, मैं तो हैरान होती रहती हूँ कि जान तो है नहीं इसमें, कितना काम करती है ये। जैसे हमारे पंजाब में बिहार से लोग आए हुए हैं ना, वो बिहारी ही है। तो ये देखें, ये बहुत ज़्यादा कपड़ा बच जाना था सीधा सीधा, फिर मेरा दिमाग चला कि पत्तियाँ हैं ऊपर को जा रही, तो इसलिए मैंने शुक्र है टाइम पर दिमाग कम कर काम कर गया। अगर कपड़ा सेम हो ना आगे पीछे, मतलब ये साड़ी का जैसे है, तो ये देखें, हल्का सा कट लगा भी दिया था मैंने, फिर बाद में मुझे याद आ गया, नहीं, ये पत्तियाँ ऊपर को जाएँगी। तो फिर मुझे बाजू के लिए भी कपड़ा चाहिए था तो फिर मैं ना काफ़ी कंफ्यूज हो गई फिर कैसे जैसे तैसे कर लिया था, क्योंकि ना ये बहुत ही पतली है, इसलिए आराम से बन गया, नहीं तो ना गड़बड़ हो जानी थी। एक मेरा ध्यान वीडियो की तरफ़ भी रहता है ना, इसलिए थोड़ा दिमाग काम नहीं करता कई बार। तो ये साइड से ये भी निकाल लिया, फिर बाजू का हमने सेंटर से निकाल लिया था, बाजू भी बन गई थी। पत्तियों की वजह से ये सब हुआ, नहीं तो कितना सीधा सीधा कपड़ा बच जाना था मेरे पास। तो इसकी लंबाई थी तेरह इंच, मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ली थी और बस्ट थी इनकी तीस इंच, उसका चौथा भाग लिया था मैंने साढ़े सात और कमर थी चौबीस इंच ओनली। और ये सोच सोच कर फिर बाजू निकालेंगे। अब हम बाजू की साइड भी ऊपर को ही जानी चाहिए क्योंकि ये पत्तियाँ हैं इसकी छोटी छोटी बनी हुई। तो इसको मैंने सीधा कर लिया है कट करके। एक बाजू यहाँ से निकाल, यहीं से निकल जाएगी, वो कट जो है वो निकल गया था। बाजू उनकी ज़्यादा भी बड़ी नहीं थी, चौदह इंच थी उसकी, पौनी बाजू बन गई थी जो नाप देकर गई थी। तो ये मैंने आ, मतलब आगे फ्रिल लगा दी थी तो पूरा पूरा चौदह इंच ले लिया था कपड़ा और यहाँ से तीन इंच की गुलाई डाल दी थी और ये साइड से कट कर दिया और कट हमारा गायब हो गया और पत्तियाँ सभी की ऊपर आ गई हैं और ये फ्रिल लगाकर बाजू की लंबाई बढ़ा लेंगे। कट ल, कट लगने की वजह से मेरा नुकसान हुआ था, पर मुझे ना समझ नहीं आई कि पत्तियों का डिज़ाइन ऊपर को जाना चाहिए, इसलिए ये देखें ये बाजू हो गई, ये आगे के पल्ले हो गए हैं और ये बैक साइड के पल्ले भी यहाँ पर रखती हूँ मैं ढूंढ कर इसे। और बहुत ही सुंदर चटक मटक कलर है, जैसे बॉटल ग्रीन है, तो बहुत अच्छी साड़ी थी इसकी। पता नहीं बेचारी कैसे संभालेगी, इतनी पतली सी तो है। तो ये हमारी Lining के ऊपर अब प्लेट की मार्किंग करेंगे। ऊपर से दस इंच छोड़ा है मैंने, अगर हैवी साइज होता तो फिर साढ़े दस छोड़ देती या ग्यारह छोड़ती, ये दस इंच ही छोड़ा है, पतली सी है। और डेढ़ इंच का निशान लगाया था यहाँ साइड पर मैंने, और कमर का निशान, ये कमर का प्लेट है हमारा, और यहाँ से भी डेढ़ इंच का प्लेट ही डाल दिया है, फिर एक इंच ही बीच में बचा था मार्जिन, क्योंकि पतली है प्लेट भी नज़दीक नज़दीक पड़ रहे हैं। ये हमारा जो मोढे वाला है, आर्म होल वाला प्लेट वो है, चार प्लेट पड़ते हैं Blouse पर हमेशा ही। और थपथपा कर दूसरी तरफ आराम से निशान आ गया है, क्योंकि Lining का कपड़ा बहुत ही ज़्यादा पतला होता है। और ये दूसरी साइड पर भी निशान ले लिए, ऐसे ही हम बैक साइड के पल्ले के ऊपर भी दो प्लेट डाल देंगे। ये आधा इंच हम इसीलिए कम रखते हैं क्योंकि इसके ऊपर प्लेट कम होते हैं। दस इंच ऊपर से छोड़ा है, अंदर से सवा तीन इंच छोड़ा है और ये सीधा कर दिया है। दूसरी साइड पर भी प्लेट का निशान ले लेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thanks for watching.